कौन नहीं चाहता कि बुढ़ापा शानदार हो, शानदार रिटायरमेंट हो, बच्चों से किसी तरह का कोई हेल्प की जरूरत ना पड़े, इवन हम फाइनेंशियली उनकी मदद कर सकें। और अगर सरकारी नौकरी है तो तो बल्ले बल्ले, क्योंकि सरकारी नौकरी में एटलीस्ट pension तो है भाई। लेकिन ये pension सरकार पर, सरकारी खजाने पर और टैक्स पेयर पर एक बर्डन बनता जा रहा था। कई कमेटियां बनी, फाइनली इन कमेटियों के रिकमेंडेशन के हिसाब से 1 जनवरी 2004 को जो old pension scheme थी उसको बंद कर दिया गया। लेकिन अगेन old pension scheme को रिवाइव करने के लिए अलग-अलग जगह से मांगे उठने लगी और कई स्टेटों ने तो इसे दोबारा से रिवाइव करने का फैसला भी ले लिया। उसमें से Punjab है, Rajasthan है, Chhattisgarh है, Jharkhand है। कई एक्सपर्ट का मानना है कि ये एक गुड पॉलिटिक्स तो है लेकिन बैड इकोनॉमिक्स है। मतलब कि पॉलिटिक्स के लिए तो अच्छा है लेकिन इकोनॉमिक्स के लिए ये बहुत खराब बात है। कई इसके उल्टा समझते हैं कि बिल्कुल जायज ठहरा रहे हैं, यानी कि अलग-अलग विचार इस पर है। आइए हम इस वीडियो में बात करेंगे कि pension क्या होता है और क्यों दिया जाता है, और फिर हम बात करेंगे कि old pension scheme क्या थी और इसे क्यों डिसकंटिन्यू करना पड़ा, new pension scheme क्या है और इसका क्यों विरोध हो रहा है, और इन दोनों में से better क्या है। अगर new pension scheme better ही है तो फिर मांग क्यों उठ रही है। अंत में एक विश्लेषण करेंगे इस pension पॉलिटिक्स का। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस तरह से एनालिटिकल वीडियोस मिलती रहें। जनरली मैं कहता हूं कि हमारा दिमाग जो है एक खाली गिलास की तरह है। अगर हम खाली गिलास को हिलाएंगे तो कोई आवाज नहीं आएगी, लेकिन अगर हम उसमें सिक्के डाल दें तो खन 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 की आवाज आएगी। वैसे ही दिमाग है, अगर हम दूसरों के ओपिनियन सुनेंगे तभी हम अपने ओपिनियन बना सकते हैं। तो इसलिए इस पूरे वीडियो को देखें और आप अपना व्यू pension पर फैक्ट बेस्ड बनाएं ताकि सही जानकारी होना भी जरूरी है। Pension का कॉन्सेप्ट जो है ब्रिटेन ने ही शुरू किया था। ब्रिटेन में 1710 के करीब जो वहां पे ब्रिटिश कस्टम सर्विस था उनके एम्प्लॉइयों को देना शुरू किया। उसके बाद 1810 में ब्रिटेन के सभी सिविल सर्वेंट्स को pension दिया जाने लगा। उसके बाद अराउंड 1850 में इंडिया में भी ब्रिटिशर्स ने pension scheme लागू कर दी। वर्ल्ड में अगर हम अमेरिका की बात करें तो अमेरिका में 1920 में pension scheme की शुरुआत हुई। Pension बुढ़ापे में दिए जाने वाला एक तरह का अंश होता है ताकि बुढ़ापा सही से कट सके। लेकिन pension की क्या जरूरत है? अगर हम अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो एम्प्लॉयर का पॉइंट ये होता है कि जो बूढ़े कामगार हो चुके होते हैं उनको एक तरह का ग्रेसफुल एग्जिट दिया जाता है pension से और नए कामगारों की भर्ती की जाती है उनकी जगह पर। अगर ये pension scheme ना हो तो जो टैलेंट है शायद कंपनी की तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा। ये एम्प्लॉयर पॉइंट ऑफ व्यू है। अगर हम एम्प्लॉय पॉइंट ऑफ व्यू देखें तो बुढ़ापे में एक तरह की मदद है। अगर pension ना मिले बुढ़ापे में तो किसके सहारे रहेगा एम्प्लॉय, इसलिए उसे pension मिलना जरूरी है। और अगर हम समाज के हिसाब से देखें तो pension इसलिए जरूरी है, जिस तरह से यंग लोग बुजुर्गों का ध्यान रखते हैं वैसे ही एम्प्लॉयर क्योंकि अच्छी पोजीशन में होता है उसका भी एक धर्म है, ड्यूटी है कि अपने बुजुर्ग हुए एम्प्लॉयों को देख रेख करे, उनकी जरूरतें उस समय पूरी करे जब वो प्रोडक्टिव नहीं है। तो इस तरह से ये अलग-अलग विचार हैं जो अलग-अलग स्टेक होल्डर्स के हैं। अगर हम pension के ऊपर इससे जुड़ी थ्योरीज की बात करें तो एक थ्योरी है बेनेवोलेंस थ्योरी, यानी कि परोपकार थ्योरी। परोपकार थ्योरी ये कहती है कि एम्प्लॉय जब काम करता है जवानी के दौरान तो वो कंट्रीब्यूट करता है, लेकिन जब वो बूढ़ा हो जाता है, जब वो किसी तरह का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं कर सकता, अनप्रोडक्टिव हो जाता है, तो एम्प्लॉयर जो कि बेटर पोजीशन होता है उसका ये ड्यूटी बनता है कि उनका वो ख्याल रखे। एक तरह का बख्शीश से ये जोड़ा जाता है इस थ्योरी को। दूसरी थ्योरी है रिवार्ड थ्योरी। रिवार्ड थ्योरी ये कहती है क्योंकि एम्प्लॉय ने अपनी सारी जवानी गला दी कंपनी के लिए, इसीलिए बुढ़ापे में उसको एक तरह का रिवार्ड दिया जाता है। इस थ्योरी में भी ऐसा लगता है जैसे कि एम्प्लॉयर ही एहसान कर रहा है। एक थ्योरी है डेफर्ड वेज थ्योरी। इस थ्योरी के तहत यह है मानना कि एम्प्लॉय को कम सैलरी दी जाती है तो जो भाग बच जाता है वो उसको आखिरी समय में एज ए pension दी जाती है। और एक थ्योरी है सोशल सिक्योरिटी थ्योरी। इस थ्योरी के हिसाब से देखें जिस तरह से बच्चे जो हैं अपने बुजुर्गों का ध्यान रखते हैं, उसी तरह से कंपनी भी अपने बुजुर्ग एम्प्लॉयों का ध्यान रखती है, ये उसका धर्म है। तो ये आपके सामने चार थ्योरी हैं जिनके बेसिस पर pension जो है दी जाती है। इसमें से कौन सी अप्लाई होती है ये आपके सोच के ऊपर है। अब बात करते हैं कि old pension scheme क्या थी और इसमें क्या प्रॉब्लम थी। Old pension scheme के तहत एम्प्लॉय की जो आखिरी ड्रॉन सैलरी है उसके बेसिक पे का 50% एम्प्लॉय को एज ए pension दिया जाता था, प्लस इसमें जुड़ जाता था डियरनेस अलाउंस, यानी कि महंगाई की वजह से जो परचेजिंग पावर में कमी आई होती थी एम्प्लॉय की सैलरी में, वो ऐड कर दिया जाता था। इस तरह से एक एम्प्लॉय की pension कैलकुलेट होती है। इसमें एम्प्लॉय से कुछ नहीं लिया जाता और इस तरह से ये एक तरह का गारंटी होता है। एम्प्लॉय को पता है कि उसको रिटायरमेंट के बाद कितनी pension मिलती है, इसलिए इसको अश्योर्ड बेनिफिट स्कीम भी कहते हैं। अब क्योंकि एम्प्लॉय से कुछ नहीं लिया जाता, सारा का सारा बर्डन सरकार के ऊपर होता है। सरकार भी जब रिटायरमेंट होती है तो अपने बजट में से एक अमाउंट अलग कर लेती है जो पेंशनर को दी जाती है, यानी कि सरकार भी एक अलग से फंड नहीं बनाती जिसके थ्रू सरकार एम्प्लॉइयों को pension दे सके। अगर हम एक उदाहरण से समझे तो सपोज करो किसी की आखिरी सैलरी है दस हजार रुपए, तो उसका फिफ्टी परसेंट बनेगा पांच हजार रुपए, प्लस चार परसेंट मान लो डीए है तो दो सौ रुपए बनता है। तो इस तरह से एक एम्प्लॉय की pension बनती है पांच हजार दो सौ रुपए। और ये pension पे कमीशंस या डीएनएस अलाउंस दोनों की वजह से लगातार बढ़ती रहती है। और अगर आज की डेट बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट में मिनिमम pension जो है नौ हजार रुपए है और मैक्सिमम pension बासठ हजार पांच सौ रुपए है। ये आज की pension है, यानी कि दो हज़ार चार से पहले जो लोग रिटायर हो गए थे उनको ये pension मिल रही है। अगर हम बात करें कि क्या प्रॉब्लम है इस old pension scheme के साथ, तो आप देखो तो एम्प्लॉय से किसी तरह का योगदान नहीं लिया जाता pension में, और ये सारा बर्डन जो है सरकार अपने बजट से पूरा करती है, यानी कि इनडायरेक्टली ये टैक्स पेयर पर चला जाता है। और ये एक तरह का इंटरजनरेशनल बर्डन भी क्रिएट करता है, यानी कि भविष्य के टैक्स पेयर आज के एम्प्लॉयों की सेवाओं के लिए भविष्य में उनके pension को बियर करेंगे, यानी कि काम वो आज कर रहे हैं, सेवा आज दे रहे हैं, आज के लोगों को दे रहे हैं, लेकिन भविष्य के जो टैक्स पेयर हैं वो बियर करेंगे। इस तरह से ये इंटरजनरेशनल बर्डन क्रिएट कर रहा है। दूसरा, इसका बर्डन बहुत बढ़ता जा रहा है। अगर हम एक डाटा से एनालिसिस करें तो दो हज़ार तीन में एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई गई थी pension रिफॉर्म के लिए, और उस एक्सपर्ट कमेटी ने कहा कि उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे में सरकार के टैक्स रिसीट का सिर्फ दो पॉइंट एक परसेंट pension के लिए जाता है। दो हज़ार एक और दो में ग्यारह परसेंट हो गया और दो हज़ार बीस इक्कीस में ये बीस परसेंट हो जाएगा, यानी कि अगर सरकार को सौ रुपए टैक्स का आता है तो उसका बीस रुपए pension में चला जाएगा। अगर हम थोड़ा और डाटा समझें तो उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में केंद्र सरकार का जो pension बजट होता था वो तीन हजार दो सौ बहत्तर करोड़ होता था और सभी स्टेटों का जो pension बजट होता था तीन हजार एक सौ इकतीस करोड़ होता था। ये बढ़कर दो हज़ार बीस इक्कीस में अट्ठावन टाइम्स बढ़ गया और एक लाख नब्बे हजार आठ सौ छियासठ करोड़ हो गया और स्टेट्स का एक सौ पच्चीस टाइम्स बढ़ गया, यानी कि कहां उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में तीन हजार एक सौ इकतीस करोड़ होता था और एक सौ पच्चीस गुना बढ़ गया और ये हो गया तीन लाख छियासी हजार एक करोड़। इतना इजाफा, और ये बर्डन बढ़ता जाएगा, इंक्रीमेंटल है। क्यों? क्योंकि पे कमीशन जो बैठती हैं वो बढ़ा देती हैं। दूसरा, जो डीए है वो भी ऐड हो जाता है। आप एक और डाटा समझो, जो एम्प्लॉय उन्नीस सौ पचानवे में रिटायर हुआ, जिसकी pension जो मिलती होगी वो 2025 में जो एम्प्लॉय रिटायर्ड होगा उसके pension के बराबर है। तो सोचो 10 साल पहले जो रिटायर हुआ उसकी pension और 2025 में जो रिटायर हुआ उसकी pension लगभग बराबर हो जाएगी। इतना बड़ा इंक्रीमेंट, तो क्या ये बर्डन नहीं बनेगा? एक और डाटा समझते हैं। 2001 में ऐसे डावे कमेटी बनी थी अनऑर्गेनाइज सेक्टर के pension के लिए। उस कमेटी ने कहा था कि 31 करोड़ टोटल वर्कफोर्स है, उसमें से 11% यानी कि 3.1 करोड़ एम्प्लॉई हैं जिन्हें pension मिलता है, बाकी किसी को नहीं मिलता। यानी कि अगर हम एवरेज कर लें सेंटर और स्टेट दोनों के एम्प्लॉइयों का, तो मात्र जितना वर्कफोर्स है उसका सिर्फ 4% ही ये सरकारी एम्प्लॉई हैं जिन्हें pension की सिक्योरिटी है। और मात्र 4% एम्प्लॉइज के लिए इतना बड़ा चंक देना पड़ता है सरकारी पैसे का। अगर आप थोड़ा और डाटा में जाएं तो हिमाचल प्रदेश की जितनी टैक्स से कमाई होती है उसका 79% के करीब वो pension में देता है। वहीं Punjab 35%, Chhattisgarh 30%, Jharkhand अराउंड 30%। यानी कि अगर इनके पास टैक्स का 100 रुपये आता है तो हिमाचल 80 रुपए दे देता है pension के रूप में, Punjab 35 रुपए दे देता है, Chhattisgarh 30 रुपए दे देता है। तो कुछ लोगों के लिए इतना बड़ा चंक, और जो कि लगातार बढ़ता जा रहा है, इसीलिए ये pension जो है वो अनसस्टेनेबल हो गया है। जबकि पूरे वर्ल्ड में गारंटी बेस्ड pension शिफ्ट होकर मार्केट लिंक्ड स्कीमों पे चला गया है, लेकिन अभी भी हम उसी old pension scheme की बात कर रहे हैं जो अश्योर्ड है, जिसका बेनिफिट बढ़ता जा रहा है, जिसका बर्डन बढ़ता जा रहा है, और चंद परसेंट लोगों के लिए। अब बात करते हैं new pension scheme क्या है, इसके क्या ड्रॉबैक्स हैं, क्या बेनिफिट्स हैं और क्यों डिमांड हो रही है पुराने pension scheme की। जो new pension scheme का बैकग्राउंड है, 1998 में मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस ने एक प्रोजेक्ट शुरू किया था, old age pension and security project. इस प्रोजेक्ट के तहत जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है उनके लिए कैसे सोशल सिक्योरिटी इंश्योर किया जाए उस पर काम हो रहा था। उन्होंने जो सलाह दी, सरकार ने अपने एम्प्लॉइयों के लिए भी 1 जनवरी 2004 से लागू कर दिया। इसके तहत यह था कि एक एम्प्लॉय को अपने बेसिक सैलरी प्लस डीए का 10% एक pension फंड में जमा करवाना है और इतना ही सरकार भी उस एम्प्लॉय के pension फंड में जमा करवाएगी।
2019 में इस 10% को सरकार के लिए बढ़ाकर 14% कर दिया, यानी कि एम्प्लॉय के बेसिक पे और डीए का 14% सरकार अलग से pension फंड में जमा करवाएगी। और ये जो pension फंड है, जो एम्प्लॉय है, ये डिसाइड कर सकता है कहां लगाना है, ज्यादा रिस्की इन्वेस्टमेंट लगाना है, कम रिस्की में लगाना है या मिनिमम रिस्क में ये पैसा लगाना है, ये एम्प्लॉय के ऊपर है। ज्यादा रिस्क ज्यादा रिटर्न, कम रिस्क कम रिटर्न, यानी कि किधर लगाना है ये भी new pension scheme के तहत डिसाइड हो सकता है। इसका बेनिफिट ये हुआ कि इंटरजनरेशनल जो बर्डन था वो नहीं रहा। क्यों? क्योंकि सरकार आज की कमाई से और आज के एम्प्लॉइयों के लिए आज ही इन्वेस्ट कर रही है एक अलग से फंड बनाकर, और एम्प्लॉइयों से भी ये योगदान लिया जा रहा है। तो इससे ये हुआ कि भविष्य के जो टैक्स पेयर हैं उन पर बर्डन नहीं बनेगा, अलग से एक फाइनेंशियल पूल इकट्ठा हो जाएगा जो एंड में एम्प्लॉय को एज ए pension मिलेगा। और इस pension फंड को मैनेज करने के लिए 9 फंड मैनेजर अपॉइंट किए और इन pension फंड्स में मिनिमम 9% से लेकर मैक्सिमम 15% तक रिटर्न आता है, यानी कि एक pension होल्डर को अच्छा लमसम और pension मंथली मिलेगा। अगर हम pension फंड की बात करें तो पिछले 8 सालों में यूनियन गवर्नमेंट के तेईस लाख बत्तीस हजार सात सौ चौहत्तर सब्सक्राइबर जुड़े हैं। वहीं स्टेट गवर्नमेंट के अंठावन लाख निन्यानवे हजार एक सौ बासठ एम्प्लॉय जुड़े हैं। और अगर कॉर्पोरेट जगत की बात करें तो कॉर्पोरेट जगत भी पीछे नहीं रहा, वहां से पंद्रह लाख बानवे हजार एक सौ इकतीस सब्सक्राइबर इस pension फंड में जुड़े हैं। अगर आप अनऑर्गेनाइज सेक्टर की बात करो तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर के भी पच्चीस लाख पैंतालीस हजार सात सौ इकहत्तर सब्सक्राइबर जुड़े हैं, यानी कि इतना बड़ा सब्सक्राइबर बेस हो गया है new pension scheme का। और अगर हम इस pension फंड की बात करें तो 7 लाख करोड़ से ज्यादा इसमें एसेट है जिसमें ये pension फंड मैनेजर मैनेज कर रहे हैं। अब बात करते हैं क्या प्रॉब्लम है इस new pension scheme के साथ। जैसे कि आपने देखा new pension scheme market driven है, यानी कि मार्केट से जुड़ा है। जो एम्प्लॉय है वो डिसाइड कर सकता है कि उसका हाई रिस्क में लगे इन्वेस्टमेंट या लो रिस्क में लगे। मगर जिस तरह से old pension scheme एक अश्योर्ड गारंटी स्कीम था, जो नया pension scheme है अश्योर्ड गारंटी स्कीम नहीं है, यानी कि मार्केट के हिसाब से, मार्केट के परफॉर्मेंस के हिसाब से एम्प्लॉय को pension मिलेगी। और जो गारंटी इंक्रीमेंट की थी old pension scheme में, वो new pension scheme में नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर कोई पे कमीशन बनता है तो वो pension में बढ़ावा कर देता था, इजाफा कर देता था, वैसा इस new pension scheme में गारंटी नहीं है। लेकिन हां, सरकार के ऊपर जो बचत है वो बहुत ज्यादा है, क्योंकि सरकार का अब एक मुश्त बर्डन नहीं पड़ता, सरकार पैसा धीरे-धीरे अलग करती है और एक फंड में पैसा जुड़ता जाता है, इन्वेस्टमेंट होता जाता है और इंटरजनरेशनल जो गैप है वो भी नहीं होता। इसका बेनिफिट और भी है, जैसे कि अब सभी के साथ एक जैसा, यानी कि ये नहीं कि सरकारी नौकरी में हो तो आपको अलग से pension मिल रहा है और लोग सरकारी नौकरी के लिए मारामारी है और वो अपना बिजनेस नहीं करना चाहते, और भाई सिर्फ 4% लोगों के लिए ये अश्योर्ड बेनिफिट और बाकी के जो लोग हैं उनकी कोई अश्योरेंस नहीं। क्या वो बूढ़े नहीं होंगे? क्या उन्हें किसी सोशल सिक्योरिटी की जरूरत नहीं? तो इस तरह से ये एक तरह का समाज में जो इनजस्टिस है उसे भी कम करने की कोशिश करता है। लेकिन प्रॉब्लम तो यही है कि अश्योर्ड बेनिफिट नहीं है तो हो सकता है कल मार्केट काम ना करे तो उतना बेनिफिट ना मिले, या हो सकता है कि जो इंक्रीमेंट पुराने में मिलता था उतना इंक्रीमेंट यहां भी ना मिले। ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। अब बात करते हैं कि इन दोनों में से बेटर कौन सा है। अगर हम सरकार के हिसाब से देखें तो जो new pension scheme है एक बेटर ऑप्शन है। क्यों? क्योंकि सरकार का बर्डन नहीं रहता, इंटरजनरेशनल जो गैप है वो नहीं होता और जो फ्यूचर के टैक्स पेयर हैं उन पे भी बर्डन नहीं बनेगा, और सरकार जो है अब सभी के लिए एक जैसा सोच सकती है, चाहे वो सरकारी इंप्लॉय हो या प्राइवेट इंप्लॉय हो, क्योंकि सबकी लाइफ इंपॉर्टेंट है, चाहे वो प्राइवेट में काम करता हो या पब्लिक में काम करता हो। और ये मार्केट ड्रिवन है, इसलिए आप डिसाइड भी कर सकते हो कि आपने कहां लगाना है। मगर लोगों में जो डर है कि पुराने pension scheme में एक गारंटी होती थी, वो नए pension scheme में गारंटी नहीं है, इसी डर का फायदा पॉलिटिकल पार्टी उठा रही है। जैसे कि Punjab में आम आदमी पार्टी ने कहा है कि वो new pension scheme को बंद करके नया pension scheme लाएंगे, Chhattisgarh में भी कहा गया है और Jharkhand में भी कहा गया है, और Rajasthan में जहां जहां कांग्रेस की सरकार है वहां पर इन्होंने कहा है कि हम new pension scheme को खत्म करके पुरानी pension scheme लाएंगे। उसी तरह से अभी-अभी जो हिमाचल में सरकार बनी है कांग्रेस की, वहां पे भी उन्होंने कह दिया कि हम old pension scheme वापस लाएंगे। सवाल आता है कि ये पॉलिटिक्स के लिए तो बहुत अच्छा है, लेकिन इकोनॉमिक्स के लिए उतना ही बुरा है। अरविंद पगारिया, फॉर्मर नीति आयोग के वाइस चेयरमैन, उन्होंने कहा कि 2004 में जो लोग रिटायर हुए थे 2034 में उनको pension मिलेगी, यानी कि जो 2034 के बाद जो सरकार आएगी, जो आज old pension scheme की तरफ शिफ्ट होने जा रहे हैं, उनका बर्डन 2034 के बाद आएगा। इसका यह मतलब हुआ कि आज ये सरकारें सेफ हैं, आज क्योंकि उनको 14% नहीं कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा, तो 14% से तो बचत हो गई उनकी, लेकिन भविष्य में जब उनको पूरा pension देना होगा, गारंटी देनी होगी, उस समय जो भविष्य की सरकार होगी उसके लिए बर्डन है। इवन प्लानिंग कमीशन के फॉर्मर वाइस चेयरमैन मोंटेक सिंह अहलूवालिया ने भी इसे गुड पॉलिटिक्स और बैड इकोनॉमिक्स माना है। दोस्तों, आपका क्या मानना है कि चंद लोगों के लिए new pension scheme जो कि प्रोग्रेसिव स्कीम है, मार्केट ड्रिवन है, उसे हटा के old pension scheme जो कि वो बाबू जो काम नहीं करना चाहते उनका बर्डन आम जनता पे डाल दिया जाए या ऐसी स्कीम बनाई जाए जिसका बेनिफिट सबको हो, यह जरूरी है। अब तय करना है आपको। और अगर आपको लगता है कि पुरानी pension scheme सही है तो क्यों सही है वो भी कमेंट कर दें, और नई pension scheme सही है तो भी कमेंट करें। अगर आप किसी तरह के विचार होल्ड करते हैं तो प्लीज लिखें। अगर आपके पास कोई अल्टरनेटिव व्यू पॉइंट है उसे भी लिखें। फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसा लगा लाइक करें, शेयर करें और प्लीज हमें सपोर्ट करें। Thank you.
PanaceaTutor लाया है एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म जहां पर अलग-अलग कोर्सेज जैसे कि IAS, PCS, UGC NET, SSC और बैंकिंग एग्जाम्स के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस की सुविधा उपलब्ध है। Comprehensive coverage of all the subjects through quality video lectures,
है एप्टीट्यूड का topic that is blood relation, uncle's only daughter.
He took the throne, तो जो थ्रोन पे एम्परर बैठते थे वो अपने साथ ले गए। Kohinoor diamond, the world famous Kohinoor diamond, वो भी मुगल ट्रेजरी से ले गए।
फिर आया इकोनॉमिक प्रैग्मेटिज्म, यानी कि चाहे हमारे आपसे झगड़ा भी है तो भी हम आपसे व्यापार कर रहे हैं। जैसे चाइना है, हमारा झगड़ा होते हुए भी हम उससे व्यापार कर रहे हैं।
PDF notes और उनसे जुड़े हुए रेलेवेंट MCQs, साथ ही साथ comprehensive mock tests. So join PanaceaTutor for your successful and bright future.